आज हम बात करेंगे सॉलिड इस्टेट के लेक्चर नमबर फोर की लेक्चर नमबर फी में हमने 21L की गर्णाय कम्प्लीट करा दिया थी और आज हम इसी क्रव को आगे बढ़ाते हुए लेक्चर नमबर फोर में किलिए करेंगे संकुलन तो सबसे पहरे हम पैटिंग को प्रेप्टिकल Summon गयों करेंगे उसके बार पैटिंग की परिभासव पताएंे एंड देन इसकी बाद हम पैटिंगे टाइपस की वाद कर दोंगे हम नटापिक देखते हैं है टापिक यह हमारा संकुलन या पैकिंग तो हम संकुलन जड़ा कम हो लेंगे पैकिंग ज्यादा हो लेंगे इससे कि आपको आसानी समझने हा सकें तो वाट इस पैकिंग पहले इसे हम ट्रक्टिकली समझते हैं देखिए हमारा दुनिया में जितने भी ठोस है उन ठोस के जो कड़ होते हैं ये आपस में पैकिंग या आपस में जुड़े होते हैं ये आपस में जुड़े होते हैं जो ये छोटे छोटे कड़ हैं जब ये आपस में जुड़ते हैं तब इक जालक का निर्मार करते हैं जिसकी वज़े से ये आपस में कर जोटे है और इस परभार्त की जो डेंसिटी है घनत्र है बढ़ जाता है ये कर आपस में जुड़े होने की वज़े से एक पैटिंग का निर्मार करते है क्लियर है ये आपस में जुड़े हुए जो कड़ है इन कड़ते तरीके के आधार पर patching हमारी चार पिकारती होग थी है एक उती है हमारी बन डाइमेंशनल यानी की बन D एक उती हमारी टू डाइमेंशनल टू डी थ्री डाइमेंशनल यानी की 3D हमारी इस निवस में 2D और 3D पैकिंग के बारे में हम बात करें किया थे तो सबसे पहले हम पैकिंग की है संक्राण की परिवासा तो परिवासा में हम क्याने केंगी किसी भी भोस की निर्मार में भात लेने वाले छूटे छूटे कर आपस में जुड़कर एक जालक का निर्मार करते है जिससे फोस की या फोस का भनत बढ़ जाता है फोस का भनत बढ़ जाता है और इसी जो पार्टिकल्स के आपस के जोड़ने को हम क्या कहते हैं पैड़ने इसी बिधी को संकुलन कहते हैं क्लियर है अब देखिया या किसी बिधी या हम कह सकते हैं इसी किरिया को बिधी न देखकर आप या लिखने के क्लिया को हम संगुलर कहते हैं तो यह जो पार्टिकल्स आपस में जुड़े हुए हैं जुड़े हुए हैं पार्टिकल्स इसलिए सॉयलिट है इन करके जुड़े होने के तरीके के आधार पर हमारे स्रेबस में दो तरीकी की पैकिन है तो एक हमारे पास 2D तरीका और एक है मारे पास 3D तरीक तो तूरी तरीक है की heading है मानी फिर्स heading है Closed packing in to in to dimensions और यहां बात करेंगे Closed packing in three dimensions पहले आपना तर नोट करेंगे आगे दो आप बात करेंगे Closed packing in 2D क्लियर है नोट करेंगे जब करेंगे अब हम बात करेंगे पहली heading Closed packing in 2D तरीका तो फिर्स heading दा लेके हम Closed packing in two dimensions इस टॉपिक को समझते से पहले थोड़ा सा हम इस 2D को समझे two dimensions देखते हैं तो यह जो हमारे पास 2D है पहले इससे पहले समझेंगे हम बढ़ देखें हम जानते हैं यह छोटे छोटे जो कर्ण है यह एक दूसरे से closely pack होते हैं यह जुड़े रहे यह exceed ही line है इस तरीके की packing को हम कहते हैं 1D 1D clear है अब इसी line को हम एक से जाना line है बना दे यह एक line है तो बन दी एक से जाना दो हो जाएं दस हो जाएं बीस हो जाएं हजार हो जाएं लाग हो जाएं जितनी मरजी जाए उतनी line है आप इसके साथ जोड़ सकते हैं तो यह एक ओटे जो हमारे पास packing कहलाएगी यह कहलाएगी हमारी 2D packing इसके बाद 3D packing में क्या रहेगा यह हमारी 2D packing इन particles के ऊपर अज़र कोई और particles रदिये जाते है तो इस condition में यह packing हमारी कहलाएगी 3D packing हमें अपने स्रेवर्स में 2D और 3D packing की स्कटी करती है क्रियर में आगे चले रफ करते हैं बात करते हैं हम 2D packing तो 2D packing का मतलब क्या है इस तरीके से एक लाइन दूसरे लाइन के contact में रहेगी partial contact में क्रियर यह हो गई हमारी 2D packing 2D packing further 2 types की होती है दो दाइन की होती है इसे हम कहींगे square closed packing square closed packing second है hands-up गॉर्णल closed pack तो हम पहले देखेंगे square close packing पहले इसे पहले इसे प्रक्टिकली समझेंगे फिर इसकी डेफिलेशन क्रियर है क्रियर है प्रफ करें तो यही आफ कर लेते हैं यह रहेगा हमारे पास square closed packing aim to be यही पहले आवे सीखेंगे हम hands-up owner यही comparison करेंगे square close packing को देखेंगे square close packing में यह पुर्ण पार्टिकली थोड़ इसे दूर बनाते हैं कि आपको आसानी से समझ आता है जब कि यह सॉइलेट में पार्टिकल्स connect रहते हैं यह दूर दूर इसके बनाएं जिससे कि आपको आसानी से समझ आ जाएं जब कि सॉइलेट के पार्टिकल्स से गुसे इसे closely pack रहते हैं यह हमारा जो एक structure है यह square close packing in 2D का रहते हैं देखेंगे सबसे पहले हम देखते हैं यह square कैसे बनाता है अगर इससे हमें close बनाएंगे एक बूसे के करीब बनाएंगे तो यह a spherical की चार spherical के contact बनाएगा जब एक line दूसरे line के संपर्थ पर रहते हैं clear और एक line दूसरे line के संपर्थ पर रहते हैं और यह जो हमारे पास 36 खाने हैं और यह यहां से देखेंगे हम उड़ा धर एक alignment में होती है alignment में लगे रहते हैं 36 फुर्टु सारा सीधे लगे होगे हैं इस तरीके की packing को हम square close packing कहते हैं इस packing में coordination number यानि की सह सही होगी जो संथ्या होती है एक कर चार कर से जोड़ा होता है तो हम यहां देखेंगे co-ordination first co-ordination number is 4 अगर हम इसकी packing भी कराते हैं तो इसकी जो packing efficiency निकलती है यानि की संपुलन चंपता संपुलन चंपता यह आती है 52.4% क्लियर है पहले इस से नोट कर लीजे फिर आगे हम जड़ते हैं है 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 जड़ते है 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 इसी के comparison से हम सीखेंगे है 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 जड़ते हैं जड़ते हैं है जड़ते हैं है यह जो हमारी इसक्वाइर क्लोस पैकिंग है रकन इसक्वाेर क्लोस पैकिंग होज़ते हैं समझलद अच्छेते जब हम एवरी सेक्शेद लाइन हो या दिवेवरी इंड़ नाइन हो जड़ते हैं ह। यशोरी नाइन को थोड़ा सा इन कड़ों के बीश में दूरी बनाते रखेंगे जिससे कि आपको समझ आ जाए यह लाइन सेव है अब इस लाइन को थोड़ा आज़ा आगे थिसका ही तो यह वादा जो कड़ है इन दौरों के बीश में आ जाएगा तो यह हमारा कड़ा आगे है थोड़ा आज़ा यह फिसके क्लियर फिर यह लाइन है यह पहले ऐसी रहेगी फिर अगे लाइन पर आएगे इसे भी थोड़ा आज़ा पुछ करेंगे तो यह नहां आ जाएगी तो एवरी दूस सेकेंड लाइन अगर उसे थोड़ा सा हम सीधे हाथ की तरफ फिस्ता दे तब हमारी तो पैकिंग बनती है उस पैकिंग को हम कहते है हैंज़ा गॉर्ण क्लोस पैकिंग क्लियर है अब देखें हैंज़ा गॉर्ण में क्या है यहां स्कॉयर ग्लोस पैकिंग में एक गड़ चार गड़ों के कॉंटेक्ट में था, यहां पर एक कन शे ख़़़ों के कॉंटेक्ट में है, जब आप इसे क्लोज ली बनाओगे, तो यह इस तरीके से शुआप करेंगा, तो कितने कन्टेक्ट में है यह,六, clear है, तो आप डेफिनिशन इसकी क्या लिखेंगे, सेम है, कि square close packing की अब ओने हैजजागोनल पे दूसरी लाइन थोड़ी सीधे हाथ की तरफ खिसत जाती है जिससे की एक नई packing का निमार होता है जिसे हम हैजजागोनल close packing कहते हैं हैजजागोनल close packing से relative तीन ऐसे point है जो object में पूछे जाते हैं पहला होई इसकी coordination संधिया है जाव और प्लोस टैकिंग की coordination संधिया दिखती है वो coordination number है इसका 6 तोकि एक करण 6 परसी जोड़ा होगा है पैकिंग efficiency इसकी रिकाली आती है तो इसकी packing efficiency है निकी संकुलन चंता संकुलन चंता होती है इसकी 60.4 परसेंट अब यहाँ एक पॉइंट और वोड़ करिए जब इसे हमने आगे बढ़ाया तो देखिए हर उपर वाले कर्ट से और नीच वाले कर्ट के बीच में चूटे चूटे वोड़ाय से जगा खाली है हर जगा चूटे उटे वोड़ाय से यहां भी चूटे चूटे वोड़ाय से खाली थे क्यारी की होल है इसे रों कहेंगे होल इंगलिस में कहते हैं इसे वॉइट्स तो यहां वॉइट्स है जब वॉइट्स बनते हैं तो इन वॉइट्स की तरज्या होती है पहले तो इन वॉइट्स का नाम इस वॉइट्स का नाम है ट्राइगॉनल वॉइट्स यहां इसे कहेंगे ट्राइगॉनल होस के लिए रहे इन बॉइट्स की जो रेडियस है याली की जो तरज्या है यहां लेक्ट देते हैं 0.115 से लेकर 0.255 इसके बीच में इसकी तरज्या रहती है अच्छे से नोट कर लीजिए तरज्या के वाले में सवाल पूछा जा सकता है कि hexagonal close packing in two dimensional में जो बॉइट्स है उसकी तरज्या कितनी होती है 0.155 से लेकर 0.255 कर Coordination No.6 Packing Efficiency 60.4 जबकि इसकी packing efficiency 52.4 Coordination No.4 सबसे important topic एक point और याद रखेगा चाहे हमारा square close packing हो या hexagonal close packing हो all in all 2D के अंदर जो यह particles होते हैं इन particles का size बरावर होता है यानिकि आकार कैसा होता है समान समान आकार के यह होते हैं नोट कर लीजिए आगे बढ़े चलिए यह हमारा square close packing in 2D यानिकि 2 dimensional complete हो लिए है अब हम अगला topic या अगला point देख रहे है square hexagonal close packing और square close packing in 2D के बाद 3D packing रफ कर ऐसे तो next heading है close packing in 3D packing in 3D अब देखिए शौट में लिख दिया है 3D हम इसे clear करेंगे 2D के रफोड़ी पहले हम 2D को भी समझा के आए हैं तो सेम पहले 2D बनाने हैं यह हमारी 2D packing है और हमें पढ़ना है 3D packing clear है जब 2D packing के ऊपर एक और कड़ विवस्थियत कर दिया जाए यानि कि एक लाइन इसके ऊपर और लगा दी जाए कड़ों की तो इस तरीखेंगे की जो packing होती है इस packing को हम कहते हैं 3D packing 2D के ऊपर एक लाइन यानि कि एक कड़ और विवस्थित कर दिया जाए तो उसे हम 3D packing कहते हैं यह 3D packing 2 types की होती है इनरा इसके होती है 2 तो पहली packing होगी AB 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 types की packing AB AB types की packing और दूसरे होती है हमारी ABC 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 types की packing तो यह AB AB type की packing in 3D और ABC ABC type की packing in 3D यह 2 types की होती है आगे हम देखेंगी AB AB type की packing पहले से नोट कर लों क्रावी पहले होती हैं चलिए आगे बढ़े तो अब स्टार्ट करते हैं AB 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 type की packing देखें इसका एक नाफ और है Hexagonal Closed Packing शॉट में इसे बोलते है H C P इसे Hexagonal Closed Packing क्यों बोलते हैं यह भी दो फ्रट के बाद समझा रहे हैं आपके तो अब इस packing को हम समझेगे हम रिलेट करेंगे सबसे पहले 2D packing से हम 2D packing को अच्छे से पढ़ चुके 2D packing हमारी टू टाइप्स की होती है एक थी स्क्वाइल Closed Packing और एक थी Hexagonal Closed Packing हम Hexagonal Closed Packing को अगे यहां बनाएंगे और उससे बनाएंगे AB AB type P packing तो है Hexagonal Closed Packing इन 2D थोड़ा सा राइप्स आइप्स आइप जैसे यह इसे खिसकाए लेट तो यह बोली हमारा लोग काड़ आए यह बीच पे आले आएगा क्लियर है और यह हमारी हमें 2D Packing और हम पहले बता चुके 2D Packing में जो कड़ होते हैं वो समाह ना करके होते हैं मानके चलिए कि इस कड़ का नाम हमने ले दिया तो यह टोटल कड़ हमारे AAD है क्लियर है इसके बीच की जो वोइट्स थी इस वोइट्स का नाम था ट्राइगोनल और इसकी त्रज्या थी 0.155 से लेकर 0.255 क्लियर यह है हमारी 2D Packing अब पूरी के ऊपर हम एक नई लेयर विवस्थित करते हैं वो लेयर कहाँ पर है जो वोइट्स है इस वोइट्स के ऊपर उस लेयर को विवस्थित कर देते हैं तो यह एक नई लेयर हम लगा लेते हैं वोइट्स से उपर लगेगा यानि कि दो बोले उपर एक नीचे, इसके बीच में हमें डालेंगे, दो उपर एक नीचे, फिर दो उपर एक नीचे, इस तरीके से ही विवस्थित करेंगे, तो ये एक नई लेयर वर नहीं, जो 2D के उपर लगाई है, इस लेयर की वज़ा से इसे हम कहते हैं 3D, क्लियर, और इस लेयर का नाम दिया हमने B, तो इस तरीके से पहली लेयर A और दूसरी लेयर B, तो ये हो गई हमारी A B ये भी टाइप की पैट, क्लियर, अब एक चिक टू कि ये वोईट्स, यहाँ पर पहले सा आए ट्राइंग और अब एक नई लेयर आने की वज़े से, इस इसका जो नाम है, अब इसका नाम हो गया, टेट्राहेटरल बोईट्स, कौन सा होग ये टेट्राहेटरल बोईट्स, अब ये बोईट्स दिजने में कैसा है, ये दिखी, ये बोईट्स से, कुछ इस तरीके का, दो उपर एक नीची और एक इसके रूप, तो ये जो इस voice का नाम है tetra hetral voice के लिए इसकी एक तरज्या है तरज्या है इसकी 0.255 से 0.414 यह इसकी तरज्या है अब देखे इसके बार तरज्या इसकी के लिए हो गई अगर इसकी हम packing बनाते है तो यह जो packing efficiency हो गई इसकी संगुलन चंप्टा संगुलन चंप्टा है इसकी 74% और यह करके जो arrangement में रहते वो 6 कर रहते हैं तो इसकी coordination संध्या होई 6 संगुलन चंप्टा 74% और वो audition number है इसका 6 तो इस तरीके से यह हमारा AB AB टाइप की packing complete हुई इसकी radiation इसकी radius वाइक्स और अगला हमारा टॉपिक है ABC ABC काईप की पैक्टी पहले से पहले तो आसा इसमें एक पॉइंट और बढ़ादे हम तो वो पैक्टी हमारे लिए आसान होई पॉइंट क्या बढ़ाना है यह हमारे पास जो वोईटेंश है या पिर जो अपने पैक्टी की है वौइट्स है वाइड़ से मारे पास टूइंट तो हम पहचान के लिए यहांपती ले ली ले जी है पहर्चांद के लिए यहां सबकर में क्या नहीं दिया टी टी को होज टेट्राहजर एक लिए और यह पैकिंग जो पाई जाती है एफ्सांपिल इसका जैड़े में पाई जाती है मैंदीज में पाई जाती है इस तरी के से मैंटल में यह पाई देटी है क्लिए अब लेटें यहां से स्टार्ट करेंगे हम एवी सी एवी सी टाइप की टैकिंग इस पैकिंग का एक नाम को है क्लिए चलिए आगे रिच्कों यह अब हमने एवी एवी टैकिंग बनाई है इसी पैकिंग में एक लेव और विवस्थित कर दी जाए तो इस प्रिकार बनी हुई पैकिंग को हम एवी सी एवी सी टैकिंग बोलते हैं अब देखें यह लेयर कहां विवस्थित होगी लेयर विवस्थित होगी यह से पहले रख कर देखेंगे देखें यह वाइस है यह वाइस अगली लेयर यहां विवस्थित हो जाएगी क्लियर तो यह तो यह तो लेयर प्रस्थित होई है तो यह अमारे पास ए एड देन ब और यह लेयर आगे मारे पास ची इस तरीके से यह पैटिंग यह लाई ती एवी सी एवी सी पैटिंग बिश्थित हैं क्लियर अपने क्यों कि इसके तर वाइट्स है तो यह जो पैटिंग बनी इस तरीके से यह जो वाइट्स आया इस वाइट्स को कहते हैं हम अक्ता हैंड्रल वाइट्स जिसकी रेडियस है 0.414 से लेकर 0.732 यह इसके बीच में इसकी रेडियस पाइड आती है क्लियर है इसे लोड कर लीजे फिरागे करते हैं एक पॉइंट है बहुत इंपोरेंट है उसके नोट जबूर करिए पॉइंट है नोट कर लीजेगा इसे कोई भी पैटिंग सही माँच के चलिए आपने यह नुमेरिकल अबर पर से आएगा कोई भी एक पैटिंग है और पैटिंग में हमारे यह कड़ आयाते हैं यह कड़ जितने होंगे मांके चलिए यह हमारे पास कड़ है यह हमारे पास पार्टिकल यारी की कड़ जितने कड़ होते है यारी की जितनी बहुत होती है अत्ने भी अउक्टा हैड्रल वाइट पाई जाते हैं यानि कि इसके अंदर जो होल होंगे वह भी कितने होंगे 24 लेकिंट्रा हैड्रल जो वाइट्स है वह इसके दुने हो जाएंगे यानि कि यह होंगे 42 क्लियर है यह नुमेरिकल पर पसे दरा इंपोरेंट सॉफिक है अगला रेक्चर आपकर रहेगा डेंजिकी का नुमेरिकल पॉर्शन है इसके लागा अगर यहां का जो आपने पढ़ाया है आपको इसका पीडियेफ का लिंक आपको डेस्क्रेप्शन में बिल जाएगा अगर यह वीडियो आपको समझ में आ रही है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में मैसे ज़रूर छोड़िए इससे कि हमने थोड़ी सी पावर मिल जाए ठीक है ओक कर लिए